हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई यूटूब चैनल वैश्णवी फ्री एजुकेशन क्लासे सभी लोग एक बार जल्दी से कन्फर्म कर दीजे कि क्या क्लियर चल रही है क्लास चल रही है न सभी लोग आ जाएं एक बार और सभी लोग कन्फर्म कर दें कि हमारी आवाज और आडियो वीडियो बिल्कुल क्लियर चल रही है बहुत देर से ट्राइ कर रहे हैं कनेक्ट ही नहीं हो पा रहा था यूटूब से आ जाए चल दीजे कहां चले गए सभी लोग आज जाए जल्दी से टाइम से आ जाए ठीक है आज हमें बहुत लेट हो गया है हाँ आज जाए सभी लोग अरे लेट पढ़ाया नहीं है कनेक्ट ही नहीं हो रहा था आज यूटूब हमारे चैनल से चलिए तीस चालिस क्वेश्चन पचास क्वेश्चन कर लीजे जल्दी से फटा फट से फिर ओफ कर देंगे ठीक है आज क्लास नहीं करेंगे ज्यादा लंबी छोटी ही सी क्लास में पढ़ा देंगे थोड़ा सा ठीक है चलिए शुरू करते हैं आज हमें 31 से स्टार्ट करना था ठीक है तो पूशा गया है कौन से कलाकार ने अभिनेत्री माजरी दीच्छित पर चितर शंखला बनाई थी आज आईए 31 पे 30 तक हमने कल करवा दिये था 31 से स्टार्ट करना है बताईए माजरी देच्छित पर किसने तो MF हुसैन ने ठीक है आज रात को MF हुसैन की वीडियो आने वाली है रात को 9 बजे तो सभी लोग जरूर देखेगा ठीक है मैम कल रात में आपने क्लास नहीं पढ़ाई थी 9 बजे पढ़ाई थी आपने नहीं देखी होगी रात को 9 बजे हमने अवनीननाट टैगोर की क्लास पढ़ाई थी ठीक है इस पे आईए 32 पे आंसर की बात करेंगे ये भी आपके option B हो जाएगा MF हुसैन ठीक है next question है भारत के किस कलाकार ने पिकासो काथ चित्र प्रदरशनी लगाई आराम MF हुसैन केके हैबर राम कुमार 33 बताएंगे सभी लोग क्या होगा चली 33 पे आईए चली थी आप लोग देख लीजेगा ठीक है option B ये है MF हुसैन आगे चलते हैं हुसैन को किस कला धारा के लिए मुखिरूप से जाना जाता है बताएए आज हुसैन के बारे में पढ़ाये जाएगा पूरा डीटेल में जैसे कल अबनीनाट टैगोर को पढ़ाये गया था न वैसे ही बताएए 34 क्या होगा हाँ ये समकालीन है ठीक है समकालीन याद रखना है आगे चलते हैं निम्निमे से हुसैन ने किस के साथ 100 करोण का शौदा किया था स्वरूप किष्ण स्रीवास्तो अने लम्बानी स्वरूप संपत 35 आ जाएए चली आंसर की बात करते हैं ऑप्शन भी हो जाएगा ये स्वरूप स्रीवास्तो ठीक है आगे पिके बीच उनी सो अन्ठावन का है ये इसको चित्रत किस ने किया है बताएए रजा रामकुमात आरा हुसैन 36 हाँ तो ये भी आप्शन दी होगा हुसैन ठीक है आगे चलेंगे नगन भारत माता को किस ने चित्रत किया है हुसैन हलदार रजा गणेश पाएग बताएए चलें आजए ये नगन भारत माता को इनी ने महोदय ने किया था ठीक है नेक्स्ट है किस कलाकार को भारत का पिकासो कहा जाता है यामनी राय एमेफ हुसैन नंगलाल बोज जी आर संतोस 38 वेरी गुड एमेफ हुसैन हो जाएगा अंसर आप्शन बी नेक्स्ट है धोलकिया जो चित्र बनाया है उतको किस ने बनाया है बताएए 39 धोलकिया की बात हो रही है तो इसको सैन ने ही बनाया है ठीक है जॉर्ज कीट का जन्म कहा होता है कहां पर स्रीलंका भारत में भूटान में वर्मा में कहां होता है जॉर्ज कीट की बात हो रही है बताएए कीट पतंगा है तो यहीं अपने स्रीलंका में हुआ होगा ठीक है चलो आगे नेक्स्ट है टूपेल का उद्घाटन नामक चोच्चत्र है ये किसने बनाया है बता दीजे हुसैन, हलदार, विकास भट्टाचार जी इन में से सभी 41 क्या होगा अंसर? आवाज कूँज रही होकी है ना? आज हम खाली रूम पे बैठे हुए है यहाँ पर बताएगे 41, option C हो जाएगा विकास भट्टा चार जी ठीक है? आगे चलते हैं नेक्स्ट पर प्रदोस्दास कुप्टा कौन है? चित्रकार है? मूर्थिकार है? संगीत कार है? इन में से कोई नहीं बताएगे 42 आंसर की बात करेंगे option B होगा यह है मूर्थिकार नेक्स्ट केसियस परेकर का जो जन्म होता है 210, 11, 15, 20 झाल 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 चलिए ठीक है चलिए आज आईए आंसर की बात करते हैं 111 में केसियस परेकर का जन्म होता है ठीक है? नेक्स्ट पे आते हैं बैलगाडी किस आधुनिक चित्रकार की प्रशिद क्रती है? बताईए माफी चाहेंगे थोड़ा सा दिक्कत हो रही है क्लास में चलिए आज ये 44 पे कहते हैं न कि जब समस्य आती है तो थोड़ी बहुत नहीं एक खटता आती है औप्शन B हुसेन नेक्स्ट पे आते हैं तच्छन भारत की परंपरागत मंदिर मूर्तिकला विशेफकर कवच कवच कवर से प्रभावित होने वाले मूर्तिकार कौन है ये पूछा गया है बताईए बताईए पूटी पाईप हाँ बिल्कुल सही है ये है अभी पीवी जानकी रमन नेक्स्ट भारत में कोलाज प्लेट शपाई प्रक्रिया की सुरुआत किसके द्वारा की गई थी क्रिष्ण रेड़ी कमल क्रिष्ण जगमोहन चोपड़ा चित्प्रिशाद 46 ऑप्शन भी कमल क्रिष्ण ठीक है नेक्स्ट वर्ड्स एंड लाइन्स उस्तक के लेखक कौन है एफन सुजा त्रिलोक कौर एसेच रजा जी आर संतोस 47 वर्ड्स एंड लाइन्स पोल गया है तो आंसर होगा आपका उप्शन ए ये है एफन सुजा ठीक है नेक्स्ट है कला भवन शांति निकेतन के मार्गदर्शी सिध्धान्त थे बताइए आदिम वाद परियावरण वाद आदिम और परियावरण वाद फिर है प्रिमिटिव कला 48 आंसर की बात करेंगे ना तो आंसर आपको बिल्कुल ऑप्शन C हो जाएगा आदिम वाद और परियावरण वाद ऑप्शन C नेक्स है, next question है आपके स्क्रीन पर काल्ट्रम आनुसार व्रिवस्तित सही विकल्फ का चैन करना है 49 question में यह पूछा गया है काल्ट्रम लगाने को तो इसका डारेक्ट आंसर सुन लीजए के जी सुब्रमन्यम, फिर हैं तयम महता, फिर हैं ए रामचंद्रन, फिर हैं विवान सुंद्रम, ठीक है, तो इस तरह से आप हमारे चैनल पे जाएगा, आपको वहीं पर कल्व की क्लास मिल जाएगी, अमीनना टैगोर की, ठीक है, या फिर आप हमारे टेलीग्राम ग्रूप में आ जाएगे, तो वहाँ लिंक डली हुई है, वहाँ से पढ़ लेंगे, ठीक है, आ जाएगे 50 question है, अनीश कपूर की क्रतियों के स्रजन का जो सही कालकरम है, ये पूछा गया है, खेर आपके एक्जाम में इतना tough question नहीं आएगा, लेकिन फिर भी, जान लीजे, अनीश कपूर की क्रतियों का, स्रजन का जो time period है, वो है, पहले इन्होंने बनाये था, as if to celebrate, फिर बनाये और फिर है, turning the world upside down, ठीक है, तो इस तरह से आपका, जो अनीश ऐसे पूछेगा आपकी एक्जाम में, इनमें से कोई एक कलाकरती दे देगा, और बोलेगा, कि इसको किसने बनाया है, तो आपको याद रखना है, option C, correct हो जाएगा, इनमें से कोई भी दे दे, तो किसने बनाय है, अनीश कपूर ने बनाया है, ठीक है, चलिए, आगे चलते हैं, next पत, तो पूछा जा रहा है, भारती लगू चित्रकला से कौन प्रभावित है, अम्रिता शेरगिल, गोगी सरोजपाल, अम्रिता को, सरी, अरपना को और, फिर है माधवी पारेग, फिप्टी वन पे आईए, आंसर होगा आपका, लगू चित्रकला से प्रभावित पूछा है, option A, अम्रिता शेरगिल हो जाएगा, ठीक है, next है, अंकुरण नामक चित्रकाद चित्रण किसके द्वारा किया गया था, MF हुसैन, SH रजा, FN सूजा, KK हैबर, हाँ, आंसर की बात करेंगे, option B हो जाएगा, ये है, SH रजा, next, वह कौन सा मुस्लिम चित्रकार है, जिसने हिंदु देवी देविताओं का आधनिक चित्रण किया है, पताए, कौन है वो, very good, option C हो जाएगा, ये है, MF हुसैन, ठीक है, next है, निमने में से कौन अतिय थार्थवादी कलाकार है, रवीन नाथ टैगोर, रामकुमार, KS कुलकर्णी, MF हुसैन, 54, बताए, अतिय थार्थवादी कलाकार की बात कुछी गई है, आंसर होगा आपका option A, ये है, रवीन नाथ टैगोर, next, कौन सा जोड़ा असंगत है, बताएए, कौन सा गलत है, 55, नंदिलाल गोस ने सती बनाया है, बिल्कुल सही है, अवीन नाथ टैगोर ने भारत माता बनाया है, सही है, यामनी राई ने तीन औरते बना दी, बिल्कुल सही है, लेकिन दुरगा इन्होंने नहीं बनायी है, अम्धता शेरगिल, तो option A हो जाएगा, ठीक है, आगे बढ़ते है, अपने चित्रकला में रवीन नाथ टैगोर ने किसका पक्ष लिया है, बताएए, प्रिभाववाद का, अभी व्यक्तिवाद का, क्यूबिज्म का, या थार्थ वाद का, 56, रवीन नाथ टैगोर के बारे में पूछा गया है, बिल्कुल, option B, इन्होंने अभी व्यक्तिवाद का, नेक्स्ट है, गॉस्सिप, एनस बेंदे के द्वारा बनाई गई थी, किस पर, बताएए, आंसर की बात करेंगे, option A होगा, कैनवास के उपर, ओयल से, ठीक है, नेक्स्ट है, गगनिनना टैगोर का, जादूगर चित्र, कौन से यूरोपियन शैली से प्रभावित है, सरीलिज्म, प्रभाववाद, क्यूबिज्म, कला डैको, बताएए, 58, आंसर होगा, आपका option C, 37 गुज्राल के द्वारा बनाई गई, चित्रकारी कौन सी है, दुलहन, तीन बहने, काला चान, सूरज मुखी, 37 गुज्राल, आंसर आपका correct होगा, option C, ये है, ब्लैक मूर, ठीक है, काला चान, next, रामकिंकर बैज का कलात्मक निर्माड किस आदिवासी वर्ग से प्रेरित है, गौन, संथाल, भील, बंजारा, 60, option B, संथाल, next, next, अमरिता शेरिगल, जिसकी कलाकारी से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई है, वो कौन है, बताइए, वान गॉक, पाल गॉगन, पावलो पिकासो, इन में से कोई नहीं, 61, option B, पाल गॉगन, ठीक है, मुजीसियन जैसे क्यूबिस्ट चित्रकारी के लिए, गगनेंदरनाथ ने कौन सी टेक्निक का यूज किया है, 62, याद रखना है, option D होगा, टैंपरा, next, point on a, पुछा गया है, point on the island of birds, ये कागज पर जलरंग चित्र से बनता है, इसको चित्रत किसने किया है, ये पुछा गया है आपसे, चार option आपके सामने है, अब बताना है आपको, किसने किया है, इसको चित्रत, बिल्कुल, option C होगा, गगनेंदरनाथ, next, उस आधनिक भारती अमूर्त चित्रकार्त तथा दार्शनिक का नाम बताना है, जिसका पशंदीदव विशे, चट्टान और पच्छी है, 64, option A होगा, यह है जे स्वामी नाथन, ठीक है, next, निर्णलिखित में से किस के चित्र मंजीत बावा से निकटता दर्शा आते हैं, बताईए, नीली माशेक, नल्नी मलानी, अर्पिता सिंग, अर्पिना कौर, 65, बताईए, option D, अर्पिना कौर, next है, निर्णलिखित में से किस की चित्रकला में पोटो यथार्थवाद का प्रदर्शन है, विवान सुंद्रम, विकास भट्टा चार्ची, रडवीर काले का, मनू पारेग, 66, option B, विकास भट्टा चार्ची, नेक्स्ट, निमने में से कौन मूर्तिकार नहीं है, गिरीज भट्ट, मिर्णाली मुखर्ची, बिन आर, पियार दारोज, 67, बताईए, मूर्तिकार नहीं है, पूछा है, आपका हो जाएगा, option C, B, N, R, ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट पर, निमने में से किसके कार से मीरा मुखर्ची ने प्रेणा प्राप्त की है, घर्वा कलाकार, भैर्वा, जारा, बैल मैटल, 68, बताईए, क्या होगा अंसर, very good, option A, ये हैं, घर्वा कलाकार, ठीक है, नेक्स्ट, क्रिश्न रेड़ी कहां से संबंदित है, बताईए, दिल्ली, ह हैदराबाद, मुंबई, चेन नहीं, option B होगा, ये हैदराबाद से, next, हिमत शाह ने कहां से कला अध्यन किया है, दिल्ली से, शांती निकेतन से, बड़ोदा से, या फिर वारार्सी से, हिमत शाह ने, जो कला की study की हुई है, कहां से, तो आपका आंसर क्या होगा, option C, ये MS व श्विद्याले, बड़ोदा से, ठीक है, आगे, next है, PR पोचकन वाला का, फ्लाइट, राष्टी आधुने कला संग्रहाले नेदिल्ली में सुरक्षित है, ये जो मूर्ति शिल्प है, ये कौन से माध्यम में बनाई है, ये पूछा क्या है, बताईए, बताईए, क्या होगा सभी लोग बताएंगे, चलिए, very good, आंसर की बात करेंगे, बिल्कुल सही दिया है, आंसर की बात करेंगे, आपका आंसर हो जाएगा, option D, ये है, aluminium, ठीक है, next, मूर्तिकार, वी आर, खजूरिया, कहां से संबंदित है, भोपाल, चंडिगट, जमू, नई दिल्ली, खजूरिया की बात हो रही है, बताइए, 72, option C होगा, ये जम्मू से है, ठीक है, आगे चलते है, निम्ने में से, किस चित्र की टैंपरा में चित्रकारी नहीं की गई है, गोपाल भोश, आविलेज, नियर मसूरी, बताइए, कौन सा चित्र है, जिसको टैंपरा माध्धम से नहीं बनाया गया है, 73, शाबास, वेरी गुड, हाँ, बिल्कुल नहीं है, option D हो जाएगा, अम्रिता, शेरगिल, बूमेन और चारपाई, बागी ये जो तीनों है, इनको अच्छे से याद रखना है, ठीक है, इसको ओईल में बनाया गया है, आगे, next है, man eating जलेबी, ययात और सखी भाव, ये जो चित्र है, ये कौनते कलाकार के द्वारा बनाया गया है, बताएगे, केजी सुब्रमन्यम, जोगिन चौदरी, भूपेन खककर, विवान सुंद्रम, 74, ययाती, man eating जलेबी, सखी भाव, बता दीचे, हाँ, आंसर होगा, ये भूपेन खककर, ठीक है, आगे, पीरा जी सागरा, ये किस माध्यम में मुखिताह काम करते थे, प्लास्टर पैरिस, सीमेंट कंक्रीट, कांसा, कास्ट, 75, बेरी गुड, ऑप्शन डी होगा, ये कास्ट में काम करते थे, ठीक है, आगे बढ़ते है, म्यूजिकल, कंस्ट्रिक्शन, ये जो शीर्षक स शिल्पक्रती है, इसको कास्ट और धातु में बनाया गया है, इसको बनाने वाले कौन है, ये पूछा गया है आपसे, बता दीचे, 76 का क्या होगा, बिल्कुल, ऑप्शन भी होगा, म्यूजिकल कॉंस्ट्रिक्शन किसने बनाया है, तो ये धनराज भगतने, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, निम्ने में से किस शिल्पकार ने बड़ी रचनाओं के लिए पाइपस का उप्योग किया है, ध्रूमिस्त्री, शिव सिंग, वीके गुरू, जानकी राम, 77, पाइपस का उप्योग पूछा गया है, शिव सिंग ने, ठीक है, ऑप्शन B, नेक्स्ट है, गग जादूगर, कहां से आया जादूगर, दिल्ली थे, ठीक है, याद रखना है, आधने कला, संग्रहाल है, नई दिल्ली, ठीक है, ऑप्शन, यह हो जाएगा, आगे, यामनी राय के द्वारा, कैन्वास पर टेंप्रा माध्यम में निर्मित, मा और बच्चा, 1933 में बनता है, इसको संग्रहीत कहां किया गया है, यह पूछा जा रहा है आपसे, बता दीचे, 79, ऑप्शन भी, यह है राश्ची, आधने कला, संग्रहाल है, नई दिल्ली, ठीक है, चले, शाबस, वेरी कुट, आगे, आज का लास्ट क्वेस्चन है, जादा नहीं करवाएंगे, ठीक है, अमृता शेरगिल का चित्र है, तीन कन्याएं, जो की 1934 में बनता है, माध्यम पूछा गया है, बताएए, क्या होगा, 80 का, पटा फट से आएंगे, तीन कन्याएं, अमृता शेरगिल का चित्र है, यह कौन से माध्यम में बनता है, यह पूछा गया है, देखे, आंसर होगा आपका option C, oil on canvas पर इसको बनाए गया है, ठीक है, तो इस तरह से आपके आज हमने, ठीक है, इस तरह से आज हमने मुस्किल से 30 question पढ़ा दिये हैं आपको, ठीक है, 50 question कर दिये हैं, ठीक है, 50 हो गया आपके, 30 से start किया था हमने, 50 question हमने करवा दिये हैं, अस्ती तक, ठीक है, अब नहीं, ज्यादा नहीं, बच्चे नहीं है, सबका नुकसान हो जाएगा, ठीक है, बागी जो questions रह गए हैं, वो हम कल करवा देंगे, अब ठीक है, बहुत देर से try कर रहे थे, लेकिन connect ही नहीं कर पा रहा था, फिर हमें mobile में ही करना पड़ा, आगे आकर दूसरे room में, इस वज़े से थोड़ा late class हो गई, चलिए, चलिए कोई बात नहीं आप हैं, लेकिन और भी बच्चे हैं, सभी equal हो हैं हमारे लिए, ठीक है, सभी को आज आने दीचे कल, फिर कल से अच्छे से continue करेंगी class को, ठीक है, चलिए फिर off करते हैं, कल हम रखते हैं 81 question से, ठीक है, इ झाल झाल झाल